Hello friends, welcome to our channel learn for job. दोस्तों, भारत की प्रमुख राजनीतिक पार्टियों में से एक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना साल 1885 में ए ओ ह्यूम और अन्य संस्थापकों में दादा भाई नौरोजी और दिनशा वाचा शामिल थे। इसके बारे में और अभी तक कांग्रेस के कितने सेशन हुए हैं और कौन-कौन प्रेसिडेंट थे, इसके बारे में भी मैंने आपको दो पार्ट की वीडियो में बताया था। लेकिन दोस्तों, तकरीबन 136 साल पुरानी पार्टी कांग्रेस कई बार टूटी और कई बार इसके प्रमुख नेताओं ने इससे अपना नाता भी तोड़ा। जैसे उन्नीस सौ उनहत्तर में पार्टी ने Indira Gandhi को अनुशासन के आरोप में पार्टी से बाहर निकाल दिया था या फिर इमरजेंसी के बाद इन्हें पार्टी से निष्कासित किया गया, तब इन्होंने अपनी नई पार्टी का गठन किया था जिसका चुनाव चिन्ह पंजा रखा। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि कांग्रेस पार्टी का विभाजन कब कब हुआ और कौन सी पार्टियां अभी भी एक्टिव हैं, क्योंकि दोस्तों कुछ पार्टियां निष्क्रिय हो गईं तो कुछ पार्टियां किसी अन्य राजनीतिक दलों में जाकर मिल गईं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको मैं बता दूं, मेरी वीडियो से जुड़ी अपडेट्स के लिए आप मेरे उन सोशल मीडिया हैंडल को ज्वाइन एंड फॉलो कर सकते हैं। तो बिना किसी डिले के वीडियो स्टार्ट करते हैं। कांग्रेस खिलाफत स्वराज पार्टी के रूप में स्थापित स्वराज पार्टी राष्ट्रीय कांग्रेस के दिसंबर 1922 में गया वार्षिक सम्मेलन के बाद 1 जनवरी 1923 को भारत में गठित एक राजनीतिक पार्टी थी, जिसने ब्रिटिश राज से भारतीय लोगों के लिए अधिक स्वशासन और राजनीतिक स्वतंत्रता की मांग की थी। आपको पता होगा ये स्वराज की अवधारणा से प्रेरित था और दो सबसे महत्वपूर्ण नेता चितरंजन दास इसके अध्यक्ष और मोतीलाल नेहरू इसके सचिव थे। 1935 के बाद से स्वराज पार्टी का अस्तित्व समाप्त हो गया और इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल के साथ-साथ मद्रास लेजिस्लेटिव काउंसिल के चुनाव में स्वराज पार्टी का विलय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में हो गया था। All India forward bloc Bharat में एक वामपंथी राष्ट्रवादी राजनीतिक पार्टी है। आपको बता दें कि 1938 में कांग्रेस अध्यक्ष चुने जाने के समय सुभाष चंद्र बोस चाहते थे कि कोई ऐसा व्यक्ति अध्यक्ष बने जो किसी दबाव के आगे ना झुके। जब और कोई सामने नहीं आया तो बोस जी ने स्वयं कांग्रेस अध्यक्ष बनने की इच्छा जताई, लेकिन गांधी जी उन्हें अध्यक्ष पद पर देखना नहीं चाहते थे और उन्होंने अध्यक्ष पद के लिए किसी और के नाम का सुझाव दिया, लेकिन सुभाष चंद्र बोस 203 मतों से चुनाव जीत गए थे। इसके बाद दोस्तों त्रिपुरा में उन्नीस सौ उनतालीस का वार्षिक कांग्रेस अधिवेशन हुआ और इस अधिवेशन में न तो गांधी जी मौजूद थे और न ही उनके साथी। तो इस अधिवेशन के बाद भी परिस्थितियां नहीं बदली और तंग आकर 29 अप्रैल उन्नीस सौ उनतालीस को सुभाष चंद्र बोस ने कांग्रेस अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया। और इस्तीफा देने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने कांग्रेस के अंदर ही फॉरवर्ड ब्लॉक के नाम से अपनी पार्टी की स्थापना की। बाद में फॉरवर्ड ब्लॉक अपने आप में एक स्वतंत्र पार्टी बन गई और पश्चिम बंगाल में पार्टी ज्यादा एक्टिव है। अब हम देखते हैं स्वतंत्रता के बाद की पार्टियों को। तो दोस्तों जेबी कृपलानी, जिन्हें आचार्य कृपलानी के नाम से भी जाना जाता है, ये स्वतंत्रता के समय आईएनसी के अध्यक्ष थे, लेकिन कांग्रेस से मतभेद होने के कारण इन्होंने कांग्रेस छोड़ दी और जून 1951 में किसान मजदूर प्रजा पार्टी की स्थापना की। आपको बता दें कि बाद में यह पार्टी प्रजा सोशलिस्ट पार्टी बनाने के लिए सोशलिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया में विलय हो गई। इसी वर्ष में दोस्तों हैदराबाद राज्य में जब तंगुतूरी प्रकाशम और आचार्य एन जी रंगा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से अलग हो गए थे तो उन्होंने हैदराबाद राज्य प्रजा पार्टी का गठन किया था और बाद में इस पार्टी का मर्जर किसान मजदूर प्रजा पार्टी से हो गया। इसी के साथ दोस्तों उन्नीस सौ इक्यावन में ही सौराष्ट्र खेडूत संघ, सौराष्ट्र भारत में किसान आंदोलन था। इस संगठन की स्थापना रति भाई उका भाई, जो पूर्व भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सदस्य थे, उन्होंने की थी। इस पार्टी का भी 1966 के मिड में स्वतंत्र पार्टी में विलय हो गया था। 1956 में दोस्तों सीआरसी यानी कांग्रेस सुधार समिति का गठन सी राजगोपालाचारी ने किया था, जिन्हें के कामराज ने तमिलनाडु में कांग्रेस के नेतृत्व को लेकर आंतरिक पार्टी विवादों में पराजित किया था। 1957 में लोकसभा और मद्रास राज्य विधानसभा के चुनाव के ठीक पहले सीआरसी ने एक राज्य सम्मेलन आयोजित किया और खुद को इंडियन नेशनल डेमोक्रेटिक कांग्रेस के रूप में पुनर्गठित किया। इस पार्टी का विलय जुलाई 1959 में स्वतंत्र पार्टी में हो गया था। तो दोस्तों आज से लगभग तिरसठ साल पहले 4 जून उन्नीस सौ उनसठ को स्वतंत्र पार्टी का गठन हुआ था, क्योंकि उस समय लोकतंत्र के लिए मजबूत विपक्ष की जरूरत महसूस की गई थी। इसलिए भारत के आखिरी गवर्नर जनरल रहे चक्रवर्ती राजगोपालाचारी के साथ कई प्रतिष्ठित नेता थे, जिसमें से अधिकांश पुराने कांग्रेसी नेता जैसे कि एन जी रंगा और मीनू मसानी जैसे दिग्गजों के साथ स्थापित हुई स्वतंत्र पार्टी थी। इस पार्टी का फोकस बिहार, राजस्थान, गुजरात, उड़ीसा और मद्रास में ज्यादा था। यहाँ आपको बता दें कि आखिर इस पार्टी को सी राजगोपालाचारी द्वारा क्यों गठित किया गया था। तो दोस्तों पंडित जवाहरलाल नेहरू के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पर बढ़ते प्रभुत्व और नेहरूवादी समाजवाद को नकारना, जिसका झुकाव कथित तौर पर कम्युनिस्ट पार्टी की विचारधारा की तरफ हो गया था। इसी समाजवादी नीतियों का विरोध करने के लिए इस पार्टी का गठन किया गया था और 1974 में इस पार्टी का विलय भारतीय लोकदल में किया गया। इसके बाद फ्रेंड्स केरल कांग्रेस की स्थापना 1964 में आईएनसी के विभाजन से हुई थी, क्योंकि उन्नीस में घोटाले के बाद केरल के मुख्यमंत्री आर शंकर ने गृह मंत्री को अपने मंत्रिमंडल से हटा दिया। इसके बाद के एम जॉर्ज के नेतृत्व में 15 सहयोगियों ने अविश्वास प्रस्ताव पारित कर इनकी सरकार को गिरा दिया। के एम जॉर्ज और आर बालकृष्ण ने मन्नाथ पद्मनाभन के समर्थन से केरल कांग्रेस का गठन किया। दोस्तों ये पार्टी अभी भी केरल में एक्टिव है, लेकिन अभी अपने ओरिजिनल पार्टी से स्प्लिट होकर कई अन्य पार्टियां बन गई हैं। आप उनके नाम यहाँ पर देख सकते हैं। उड़ीसा जन कांग्रेस, जिसे आमतौर पर जन कांग्रेस कहा जाता है, उड़ीसा में एक राजनीतिक दल था जिसका गठन 1966 में उड़ीसा के पूर्व मुख्यमंत्री हरे कृष्ण महताब ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस छोड़ने के बाद किया था। इसके बाद 1967 के चुनावों के बाद जन कांग्रेस ने स्वतंत्र पार्टी के साथ मिलकर राज्य में गठबंधन सरकार में हिस्सा लिया। फिर दोस्तों 1971 और 1974 के राज्य चुनावों में खराब प्रदर्शन के बाद 1977 में जन कांग्रेस का जनता पार्टी में विलय हो गया। बांग्ला कांग्रेस पश्चिम बंगाल में एक क्षेत्रीय राजनीतिक दल थी, जिसका गठन 1966 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के विभाजन के माध्यम से हुआ था और उन्नीस सौ सड़सठ से 1970 तक भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी के साथ मिलकर सरकार चलाई और जब बांग्ला कांग्रेसी तेजी से गिरावट में चली गई तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के साथ फिर से जुड़ गई। दोस्तों, विशाल हरियाणा पार्टी उन्नीस सौ सड़सठ में स्थापित वीरेंद्र सिंह के नेतृत्व में हरियाणा में एक राजनीतिक दल था और यह हरियाणा की पहली क्षेत्रीय पार्टी थी जो गठन के छह महीने के बाद ही इस पार्टी ने अपना मुख्यमंत्री बनाया था। इस पार्टी का 23 सितंबर 1978 को Congress I में विलय हो गया। 1967 में ही दोस्तों उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री चरण सिंह ने भारतीय क्रांति दल का गठन किया था और 1977 के आम चुनाव के बाद पार्टी का जनता पार्टी में मर्जर हो गया। मणिपुर पीपुल्स पार्टी की स्थापना 26 दिसंबर 1968 को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से असंतुष्ट होकर एक समूह के द्वारा की गई थी और अभी भी ये पार्टी मणिपुर में एक्टिव है। अब बात करते हैं दोस्तों 1969 की, जब कांग्रेस के दिग्गज नेताओं ने तत्कालीन प्रधानमंत्री Indira Gandhi को ही पार्टी से निकाल दिया। उन पर अनुशासन भंग करने का आरोप लगा था। इसके जवाब में Indira Gandhi ने नई कांग्रेस खड़ी कर दी और इसे कांग्रेस आर नाम दिया। ऐसा कहा जाता है कि जिन नेताओं ने Indira Gandhi को पार्टी से निकाला था, वही लोगों ने उन्नीस में उन्हें प्रधानमंत्री बनाया था। तब Indira Gandhi के पास अनुभव और संगठन की समझ की कमी थी। इसके बाद 1971 में उन्होंने अकेले के दम पर चुनाव लड़ा और मजबूती से जीत हासिल की थी। और इधर Indira Gandhi से विवाद के कारण ही के कामराज और मोरारजी देसाई ने इंडियन नेशनल कांग्रेस ओ यानी ऑर्गेनाइजेशन नाम से अलग पार्टी बनाई थी, बाद में जिसका विलय जनता पार्टी के साथ किया गया था। 1969 में ही बीजू पटनायक ने ओडिशा में उत्कल कांग्रेस और आंध्र प्रदेश में मैरी चन्ना रेड्डी ने तेलंगाना प्रजा समिति का गठन किया था। 1971 में बीबीसी यानी विप्लवी बांग्ला कांग्रेस पश्चिम बंगाल के 1971 के चुनावों से पहले कांग्रेसी नेता सुकुमार रॉय ने की थी। दोस्तों, बीबीसी अब वाम मोर्चे का हिस्सा है। कांग्रेस फॉर डेमोक्रेसी यानी लोकतंत्र के लिए कांग्रेस 1977 में जगजीवन राम, हेमवती नंदन बहुगुणा और नंदिनी सतपथी द्वारा Indira Gandhi की भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस छोड़ने और भारतीय आपातकाल के दौरान उनके शासन की निंदा करने के बाद स्थापित एक पॉलिटिकल पार्टी थी और इस पार्टी ने 1977 का आम चुनाव जनता पार्टी के गठबंधन के साथ लड़ा और बाद में जनता पार्टी में इसका विलय हो गया। इसके बाद दोस्तों 1978 में Indira Gandhi ने कांग्रेस आर छोड़कर एक नई पार्टी का गठन किया, जिसे Congress I नाम दिया गया। इस पार्टी को उन्नीस सौ तिरासी में चुनाव आयोग द्वारा आईएनसी के रूप में मान्यता प्राप्त है। इसके एक साल बाद यानी 1979 में डी देवराज यूआरएस ने इंडियन नेशनल कांग्रेस यूआरएस एस नाम से पार्टी का गठन किया था। अब इनकी पार्टी अस्तित्व में नहीं है। आपको मैं ये गोवा के चीफ मिनिस्टर वाले वीडियो में भी बताई हूँ। तो दोस्तों, आपने देखा कि स्वतंत्रता के बाद से कितनी बार कांग्रेस का विभाजन हुआ है। तो अब मैं आपको वो पार्टीज बताऊंगी जो कांग्रेस से अलग होने के बाद अभी भी एक्टिव हैं, वरना वीडियो की लेंथ काफी बड़ी हो जाएगी। आप चाहें तो सारे लिस्ट वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं। तो उन्नीस सौ चौरासी में भारतीय कांग्रेस समाजवादी, जिसका नेतृत्व असम के पूर्व मुख्यमंत्री किए थे, इस गुट का 1999 में शरद पवार की ncp पार्टी में विलय हो गया था। हालांकि केरल में वाम मोर्चा के हिस्से के रूप में कुछ ग्रुप अभी भी मौजूद हैं। तमिल मनीला कांग्रेस की स्थापना तमिलनाडु राज्य में 29 मार्च उन्नीस सौ छियानवे को हुई थी। दोस्तों 2001 में इस पार्टी का आईएनसी में विलय हो गया था, लेकिन 2014 में आईएनसी से फिर से ये अलग हो गया। 1998 में ममता बनर्जी ने कांग्रेस छोड़कर ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस बना ली और इसके एक साल बाद ही शरद पवार, पीए संगमा और तारिक अनवर ने ncp यानी नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी का गठन किया था। और इसी साल में जम्मू एंड कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री मुफ्ती मोहम्मद सैयद ने पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी का गठन किया था। इसके बाद दोस्तों विदर्भ जनता कांग्रेस महाराष्ट्र में एक राजनीतिक दल है, जिसे 9 सितंबर 2002 को पूर्व सांसद जांबवंत राव धोटे द्वारा लॉन्च किया गया था। इस पार्टी का गठन महाराष्ट्र से अलग विदर्भ क्षेत्र के मांग के लिए किया गया था। नेक्स्ट पार्टी है नागा पीपल्स फ्रंट। ये नागालैंड और मणिपुर राज्य की क्षेत्रीय राजनीतिक दल है, जिसने 2003 से 2018 तक नागालैंड के डेमोक्रेटिक अलायंस के हिस्से के रूप में भारतीय जनता पार्टी के साथ नागालैंड सरकार का नेतृत्व किया और इसके लीडर नेफ्यू रियो थे। वाईएसआर कांग्रेस पार्टी 2011 में वाई एस जगन मोहन रेड्डी द्वारा बनाई गई रीजनल पार्टी है और इसी वर्ष all India NR Congress Puducherry में कांग्रेस से अलग होने के बाद एन रंगास्वामी द्वारा बनाई गई थी। इसके बाद 2016 में छत्तीसगढ़ में कांग्रेस के बड़े नेता रहे अजीत जोगी ने पार्टी छोड़कर छत्तीसगढ़ जनता कांग्रेस नाम से नया दल बना लिया था। और अभी लास्ट ईयर ही दोस्तों पंजाब के मुख्यमंत्री के रूप में इस्तीफा देने और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस छोड़ने के बाद 2 नवंबर 2021 को कैप्टन अमरिंदर सिंह ने पंजाब लोक कांग्रेस नाम से एक नई पार्टी बनाई है। दोस्तों अगर आपने ये वीडियो देखा है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि कांग्रेस का पहला अधिवेशन कहाँ और कब हुआ था और इसकी अध्यक्षता किसने की थी। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये टॉपिक पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा, जिससे मुझे पता चले कि आपको ऐसे कंटेंट पसंद आ रहे हैं। आप अपना फीडबैक कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं और चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।